कोई कितना भी बोले, अपने आप को शांत रखो, क्योंकि धूप कितनी भी तेज हो समुद्र को सुखा नहीं सकती। नमस्कार, मैं हूं Kamal Shrimali. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत आपके अपने चैनल में और मासिक राशिफल अगस्त 2022 के इस विशेष एपिसोड में। ये एपिसोड कुम्भ राशि के लिए है और ये राशिफल आपकी राशि, नाम राशि अर्थात मून साइन पर आधारित है। हर मासिक राशिफल में बहुत सारे सेक्टर्स पर विश्लेषण करते हैं। इस बार भी सबसे पहले आपकी इनकम और इन्वेस्टमेंट पर, आपके परिवार के सुख पर, शिक्षा और संतान सुख पर, आपका स्वास्थ्य और शत्रुओं के बारे में, दाम्पत्य सुख, साथ ही साथ गृहस्थ सुख और उन लोगों के बारे में भी बात करेंगे जिनकी कोई गहरी फ्रेंडशिप चल रही है। और फिर विस्तार से बात करेंगे आपके जॉब, प्रोफेशन, कैरियर या बिजनेस की। और अंत में मैं आपको बतलाऊंगा इस राशिफल के वो उपाय जिससे इस राशिफल को और उपयोगी और ज़्यादा लाभदायक बनाया जा सकता है। तो आइए अब आरंभ करते हैं मासिक राशिफल अगस्त 2022 आप कुम्भ राशि के लिए। और सबसे पहले मैं आपको बतला रहा हूं आपकी इनकम और इन्वेस्टमेंट के बारे में। जहां तक इनकम, गेन, प्रॉफिट का प्रश्न है, राशि से इलेवेंथ हाउस से विचार किया जाता है। और अगस्त 2022 में जो आपके लाभ भाव के स्वामी बृहस्पति स्वगृही हैं, राशि से सेकंड हाउस में है, ये बहुत शुभ स्थिति है और राहु की दृष्टि भी लाभ भाव पर है। तो ऐसी स्थिति में आपको फायदा भी भरपूर मिलेगा, लाभ भी भरपूर मिलेगा, एप्रिसिएशन, अचीवमेंट, प्रोग्रेस, ये सब कुछ आपको बहुत भारी मात्रा में मिलेगा। दिमाग का इस्तेमाल ज़्यादा करने से आप संतुष्ट होंगे और साथ ही साथ ज़्यादा कामकाज कर पाएंगे, ज़्यादा लाभ भी कमा पाएंगे। तो स्थितियां आपके लिए बुद्धि बल से काम करने की है, दिमाग से काम करने की है, प्लानिंग से काम करने की है। और वो लोग जो ये सब कुछ अच्छे ढंग से करेंगे, मैनेज करेंगे, वो लोग ज़्यादा सक्सेसफुल रहेंगे, ज़्यादा फायदे में रहेंगे, ज़्यादा तेज़ी से उन्नति और प्रगति कर पाएंगे। अगस्त 2022 में आप में से जो भी लोग एजुकेशन सेक्टर में हैं, चाहे वो किसी भी ढंग से एजुकेशन दे रहे हो, चाहे आपकी अपनी स्कूल कॉलेज है, आपका अपना कोचिंग सेंटर है, या आप स्कूल के टीचर हैं, प्रोफेसर हैं, लेक्चरर हैं, और या फिर आप एप्लीकेशन बेस से ऑनलाइन पढ़ा रहे हैं या कोई उनको एप्लीकेशन के थ्रू घर बैठे पढ़ा रहे हैं, कोई भी ढंग से एजुकेशन सेक्टर का काम करने वाले लोग यहाँ पर लाभ में रहेंगे। फाइनेंस, फाइनेंशियल ब्रोकरेज, ब्याज बटा डिस्काउंट या गिरवी का कामकाज करने वाले लोग इस स्थिति में सुखद परिणाम पाएंगे, अर्थात उनको ज़्यादा काम करने से ज़्यादा लाभ भी मिलेगा और जो बकाया है वो भी मिलने के योग बनेंगे। बेकरी, कन्फेक्शनरी यूटेंसिल्स या राजनीति क्षेत्र में काम करने वाले पत्रकार बंधु, उन लोगों के लिए स्थितियां बहुत सुखद बनी हुई है। साथ ही साथ वो लोग जो आईटी सेक्टर में हैं, इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम करते हैं, या फिर वो लोग जो सॉफ्टवेयर से संबंधित काम करते हैं, एमएनसी में काम कर रहे हैं, उन लोगों के लिए भी बहुत शानदार अवसर है आगे बढ़ने के, एप्रिसिएशन के, लाभ कमाने के लिए, या फायदा कमाने के लिए। जो लोग बिजनेसमैन हैं वो बहुत संतुष्ट होने वाले हैं, भारी गेन कमाने वाले हैं। जो जॉब वाले हैं वो रिलैक्स रहने वाले हैं, अर्थात उनको उनको अपने कामकाज में एकदम आराम से कामकाज करने को मिलेगा। और जो लोग प्रोफेशनल्स हैं वो लोग भी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कुछ न कुछ डील पाएंगे या उनको अपने आप को बिल्डअप करने का भारी मौका मिलेगा। तो ये स्थितियां अगस्त 2022 में आपके लिए बहुत ज़्यादा शानदार है, लाभदायक है। अब बात करते हैं इन्वेस्टमेंट की। अगस्त 2022 में आप में से जो लोग इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं स्क्रिप्ट के थ्रू, वो लोग फाइनेंस कंपनियों में या फाइनेंस कंसल्टेंसी से संबंधित कंपनियों में, बेकरी से संबंधित, कन्फेक्शनरी से संबंधित कोई भी स्क्रिप्ट मिल जाए उसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। और साथ ही साथ जिन लोगों को स्टील की स्क्रिप्ट में सही मिल जाए, आपकी रेंज में मिल जाए या क्रूड ऑयल से संबंधित कोई चीज़ मिल जाए तो आपको इन्वेस्टमेंट करना बहुत ज़्यादा शुभ रहेगा। ऑटोमोबाइल कंपनी में आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, आप मेटल, मेडिसिन या केमिकल से संबंधित कोई स्क्रिप्ट मिल जाए उसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। और जो लोग कमोडिटी के थ्रू इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं वो गोल्ड में, साथ ही क्रूड ऑयल में या पीली चीज़ों में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, चाहे केसर हो, हल्दी हो, पीली दालें हो, उसमें इन्वेस्टमेंट करना आपके लिए शुभ रहेगा। और जो लोग फिजिकली इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं उन्हें ऑर्नामेंट्स में या गोल्ड में इन्वेस्टमेंट करना शुभ रहेगा। आइए अब बात करें आपके पारिवारिक सुख की। राशि से फोर्थ हाउस से इसका विचार किया जाता है। अगस्त 2022 में स्थितियां आपके लिए सुखद बनी हुई है, लेकिन 6 अगस्त के बाद में आपको उन स्थितियों में कुछ कुछ निराशा, कुछ प्रॉब्लम्स का आगाज दिखाई देगा और 10 अगस्त 2022 से वो प्रॉब्लम आपके सामने प्रकट हो जाएगी। चाहे वो जमीन जायदाद से संबंधित प्रॉब्लम हो सकती है, घर परिवार में अधिकारों को लेकर के कोई प्रॉब्लम हो सकती है, छोटे छोटे खर्चों को लेकर के कोई समस्याएं हो सकती है। रीज़न कोई भी हो, घर में जो क्लेश का वातावरण है वो मौजूद होने वाला है। 10 अगस्त से आपको समक्ष दिखाई देगा। जितनी जल्दी आप कंट्रोल कर सकते हैं उतनी जल्दी कंट्रोल करने का, या जो खतरा मंडरा रहा है, कोई कॉज है, कोई कारण बनने वाला है, उस कारण को जितनी जल्दी सही कर सकते हैं सही करने का प्रयास कीजिए। क्यों अधिकारों को लेकर के बात आएगी, आप हाइपर हो जाएंगे, गुस्से में हो जाएंगे, जोर जोर से बोल करके माहौल को खराब करेंगे और ऑलरेडी आपका समय अच्छा नहीं चल रहा है। शनि की साढ़े साती वापस आपको स्टार्टिंग वाले फेस में लग चुकी है, तो ऐसी स्थिति में आपको परिवार का विरोध झेलना पड़ेगा। अपयश के माध्यम आप बन सकते हैं, अपने आप को कंट्रोल करें, नेगेटिव चीज़ों को, नेगेटिव लोगों को पहचानें और उस पर कोई कंट्रोल करें या उनकी नकेल कसें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। आइए अब बात करें आपकी शिक्षा के सुख की, संतान सुख की। राशि से फिफ्थ हाउस से इसका विचार किया जाता है। अगस्त 2022 में आपके लिए शिक्षा के क्षेत्र में आराम पसंद स्थिति बनी हुई है, अर्थात बहुत ज़्यादा लोड लिए बिना आप आसानी से आगे बढ़ जाएंगे या आसानी से ग्रास्पिंग और नॉलेज मिलती चली जाएगी। लेकिन 6 अगस्त को जब शुक्र अगली राशि में चले जाएंगे तब स्थितियां कुछ बदलने लगेगी, फिर आपको स्ट्रेस हावी होने लगेगा, अनकंफर्टेबल जोन में आप आ जाएंगे, तब आपको एफर्ट ज़्यादा करने पड़ेंगे और उस एफर्ट से ही आप कुछ न कुछ गेन, ग्रास्पिंग या आगे बढ़ने के मौके ढूंढ पाएंगे। यदि आपका कोई एग्जाम होने वाला है, कंपटीशन का एग्जाम है, कोई इंटरव्यू है, कोई डिबेट में हिस्सा लेना है आपको अगस्त में, तो अपनी तैयारी को बहुत ज़्यादा करने की आवश्यकता है। अतः जो मेहनत आप रेगुलर करते हैं उससे दुगनी मेहनत आपको करनी पड़ेगी, तब जाकर के आप राहत प्राप्त कर सकते हैं या सक्सेस का रेशियो आपके लिए बढ़ सकता है। फिर भी आप में से जो भी लोग जो टेलीकॉम सेक्टर में स्टडीज़ कर रहे हैं या कॉमर्स लाइन लिए हुए हैं और कोई मैथमेटिक्स के स्टूडेंट हैं, उन लोगों के लिए स्थितियां बहुत सुखद बनी हुई है। फैशन या कोई भी प्रकार से डिज़ाइनिंग हो सकता है, फोटोग्राफी हो सकता है या कोरियोग्राफी हो सकता है, ठीक, आपको इनको टीवी से संबंधित या फिर जो फिल्म लाइन होती है उससे संबंधित कोई कोर्स कर रहे हैं या एडिटिंग से संबंधित कोई कोर्स कर रहे हैं, एनिमेशन से संबंधित कोई कोर्स कर रहे हैं, सॉफ्टवेयर क्षेत्र में है, मास मीडिया के क्षेत्र में, आप लोगों के लिए भी स्थितियां सुखद बनी हुई है। आपको भी आगे बढ़ने के भरपूर मौके मिलेंगे, लेकिन मेहनत करने की आवश्यकता तो हर किसी को इस समय काल में पड़ने ही वाली है। आइए अब बात करें संतान सुख की। तो अगस्त 2022 में संतान आपकी मौज मस्ती में, आराम पसंद, आनंद में, घूमने फिरने में व्यस्त रहेगी या आसपास कहीं पर भी ट्रैकिंग के माहौल है वहां पर जाने का कोई न कोई कार्यक्रम बनाएगी, फ्रेंड के साथ में व्यस्त रहेगी और आपको भी उस इस समय काल में अपने संतान की आचार विचार पर ध्यान रखना है। वो किसी भी ढंग से दुराचार में शामिल नहीं हो या कोई भी क्षणिक आवेश में आकर के या मौके का फायदा उठा करके आपका नाम बदनाम नहीं कर दे, ये भी आपको ध्यान रखने की आवश्यकता है। ये समय काल आपको उन पर कुछ अनुशासन की या कठोरता की जरूरत पड़ने वाली है, ये आप ध्यान रखिएगा। आइए अब बात करें आपके स्वास्थ्य की और आपके शत्रुओं की। अगस्त 2022 में आप एलर्जी इन्फेक्शन के शिकार ज़्यादा हो सकते हैं। सर्दी, खांसी, जुकाम, गला, फेफड़े, पेट, आंतें, बैक पेन, शोल्डर पेन जिसे छाती कहा जाता है, सर्दी जनित रोग आपको ज़्यादा परेशान कर सकते हैं। इस और आपको ध्यान रखने की आवश्यकता है। शत्रुओं की बात करें तो आपको बातचीत के माहौल में ही कोई न कोई ढंग से वाद विवाद का स्थिति आ सकती है, आप वाद विवाद में फंस सकते हैं और या फिर आपकी बातचीत में माहौल में गर्मा गर्मी से बात बिगड़ सकती है। ऐसी स्थिति में भी अपने आप को आपको कंट्रोल करने की आवश्यकता पड़ेगी। वो लोग जो बहुत तेज़ी से वाहन चलाते हैं या जिन्हें पानी में नहाने का बड़ा भारी शौक है, उन लोगों को इन दोनों स्थितियों से बचने की आवश्यकता है अगस्त 2022 में। आइए अब बात करें आपके गृहस्थ सुख की, दाम्पत्य सुख की, साथ ही साथ उन लोगों की भी जिनकी कोई गहरी फ्रेंडशिप चल रही है या वो लोग जो रिलेशनशिप में हैं। सप्तम भाव से दाम्पत्य सुख का विचार किया जाएगा तो सबसे पहले हम दाम्पत्य सुख के बारे में ही बात करते हैं। अगस्त 2022 में माहौल बहुत सुखद रहेगा या ये बोल सकते हैं कि माहौल बहुत ही हल्का फुल्का रहेगा, चाहे वो संगीतमय माहौल रहे या बातचीत का माहौल रहे या कॉमेडी का माहौल रहे, किसी भी ढंग से बातचीत ज़्यादा होगी और आपस में जिसे नोकझोंक कहा जाता है वो नोकझोंक आपके दाम्पत्य सुख को और ज़्यादा बेहतर बना देगी और ज़्यादा कंफर्टेबल जोन में आप चले जाएंगे। लेकिन राहु की दृष्टि है तो इस कारण से कोई न कोई और पर्सन की वजह से गलतफहमियां बन सकती है, या कोई बात किसी और के बारे में हो और आपको लगे आपके बारे में ही बात हो रही है, आपको टॉन्ट किया जा रहा है, आपकी इंसल्ट की जा रही है, उस वजह से भी आपकी गृहस्थी में एक प्रकार से हलचल मच सकती है और वो हलचल गलतफहमी के कारण हो सकती है। इसलिए गलतफहमियों को जितनी जल्दी हो बातचीत के साथ में सुलझाने का प्रयास करना है। 17 अगस्त तक स्थितियां बहुत कंफर्टेबल चलेगी। 17 अगस्त को सूर्य का प्रवेश जब सप्तम भाव में हो जाएगा तब स्थितियां वीक होने लगेगी, खराब होने लगेगी, क्योंकि सूर्य ग्रस्त सुख देने में सहायक नहीं होता है। सूर्य सिर्फ और सिर्फ ग्रस्त सुख को जलाने का काम करता है। धूप कितनी भी अच्छी हो, सर्दी में थोड़ी देर के लिए अच्छी लगती है, उसके बाद छाया में आना ही पड़ता है। तो सूर्य सिर्फ और सिर्फ जिसको बोलते हैं पावर का काम करता है, जलाने, तड़फाने, तरसाने का काम करता है, और इसलिए ही सप्तम भाव में सूर्य को शुभ फल देने वाला नहीं माना जाता है। जिन लोगों के रिश्ते की बात चल रही है, विवाह के लिए कोई न कोई बातें चल रही है, उन लोगों को गलतफहमी के कारण उस बातचीत में बाधा का सामना करना पड़ सकता है, ये आप ध्यान रखिएगा। आइए अब बात करें उन लोगों की जिनकी कोई गहरी फ्रेंडशिप चल रही है, तो उसके लिए प्रेम प्रसंगों के लिए राशि से फिफ्थ हाउस से विचार किया जाता है, सप्तम भाव से विचार किया जाता है और शुक्र की स्थिति देखी जाती है। तो, तो ये सब जो स्थितियां पैरामीटर्स है वो सब आपको सपोर्ट कर रहे हैं। तो ऐसी स्थिति में अगस्त 2022 में आपकी बातचीत में, आपकी जो फ्रेंडशिप में इंप्रूवमेंट आएगा, इंटीमेसी बढ़ेगी, आप एक दूसरे का विश्वास प्राप्त कर पाएंगे और एक दूसरे को समझने का भरसक प्रयास करेंगे और इस समय काल में बहुत अच्छे ढंग से वातावरण का फायदा भी उठाएंगे, या ये बोल सकते हैं कहीं न कहीं आउटिंग का प्रोग्राम भी आप फ्रेंड्स इकट्ठे होकर के कोई प्रोग्राम कर सकते हैं या आपस में मिल सकते हैं। तो ये स्थितियां आपके लिए बहुत सुखद है। जो सिंगल है उनके लिए भी कोई न कोई फ्रेंड्स आपका हाथ पकड़ने के लिए मिलने ही वाला है, या आपको इमोशन को शेयर करने के लिए कोई न कोई फ्रेंडशिप बहुत जल्द मिलने वाली है। तो ये माह आपकी फ्रेंडशिप के लिए, आपकी रिलेशनशिप के लिए बहुत बेहतर है। आप अपने रिश्ते में इंप्रूवमेंट देखेंगे, बहुत ही कंफर्टेबल स्थिति देखेंगे और बहुत ही ज़्यादा स्नेह अपनत्व का वातावरण पनपने लगेगा। आइए अब बात करते हैं आपके जॉब, प्रोफेशन, कैरियर या बिजनेस की। राशि से टेंथ हाउस से इसका विश्लेषण किया जाता है। इस भाव का अधिपति मंगल है जो कि पराक्रम भाव में है। राशि से थर्ड हाउस में कोई भी पापी ग्रह, कोई भी क्रूर ग्रह हो, हमेशा शुभ माने जाते हैं, शुभ प्रभाव देने वाले माने जाते हैं। तो मंगल यहाँ पे शुभ माने जाएंगे। बृहस्पति राशि से सेकंड हाउस में बहुत शुभ स्थिति में और बृहस्पति की दृष्टि उससे भी ज़्यादा शुभ मानी जाती है। तो ऐसी स्थिति में आप में से जो भी लोग इंफ्रास्ट्रक्चर में काम करते हैं, रियल एस्टेट में काम करते हैं, प्रॉपर्टी सेगमेंट में काम करते हैं, आपके लिए कामकाज के बहुत ज़्यादा भारी अवसर है, या ये बोल सकते हैं बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट के सिचुएशंस आपको मिलने वाली है।
आपको भरपूर मेहनत करने की आवश्यकता है और जो लोग भी इस क्षेत्र में हैं, चाहे आप land and building, building material, construction, hotel, restaurant, खाने पीने की चीज़ें, eatable goods, mining and herbal product, electrical goods, home appliances, इससे संबंधित कोई भी कामकाज करते हैं, आपके लिए बहुत ही ज़्यादा उन्नति और प्रगति के अवसर मिलेंगे। कामकाज आपका बढ़ेगा और आपका वॉल्यूम बढ़ेगा, आपका टर्नओवर बढ़ेगा और कुछ न कुछ नए काम आपको हाथ में लगेंगे, नए कॉन्ट्रैक्ट आपको मिलेंगे। और यूँ भी इस समय इंफ्रास्ट्रक्चर में बहुत पॉजिटिव माहौल है। जो लोग ऑलरेडी इस क्षेत्र में जुड़े हुए हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा शानदार अवसर, आगे बढ़ने के अवसर मिलेंगे। उन्नति और प्रगति आपकी झोली में आसानी से मिलने वाली है। इसके अलावा आप जो फाइनेंस का काम करते हैं, फाइनेंशियल ब्रोकरेज का काम करते हैं या गिरवी का कामकाज करते हैं, वो लोग जो करेंसी का कामकाज करते हैं, एजुकेशन सेक्टर में है, राजनीति के क्षेत्र में है, आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ स्थिति है। आपके जो भी प्रयास है वो रंग लाएंगे और आप फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा संतुष्ट भी होंगे। बेकरी और कन्फेक्शनरी का काम करने वाले भी यहाँ लाभ की स्थिति को देखेंगे, लाभ का सामना हो पाएगा। जो लोग जॉब कर रहे हैं वो कहीं न कहीं, जो लोग डिफेंस में हैं, जो लोग स्पोर्ट्स में हैं, वो ज़्यादा नेम फेम कमाएंगे। इसके अलावा जो लोग चार्टेड अकाउंटेंट है या फाइनेंशियल एनालिस्ट है या स्टॉक ब्रोकर है, उनके लिए बहुत भारी फायदे की स्थिति है। जो लोग बिजनेसमैन हैं वो रिस्क लेकर के और बड़ा काम कर सकते हैं। अर्थात बहुत बार रिस्क लेने से मैं मना करता हूं, लेकिन यहाँ पर आप कैलकुलेटिव रिस्क को सामना कर सकते हैं, अर्थात टेन परसेंट अपने रिस्क को आगे बढ़ा सकते हैं। ये स्थिति आपके लिए बहुत ज़्यादा सुखदायक है, इसलिए ऐसा बोल रहा हूँ। जो प्रोफेशनल्स हैं उनके लिए स्थितियाँ लाभदायक है, चाहे आप डॉक्टर हैं, चाहे इंजीनियर हैं, चाहे कोई इनको सॉफ्टवेयर से संबंधित है या चार्टेड अकाउंटेंट है, ये स्थितियाँ आपको एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सपोर्ट और सक्सेस देने का कामकाज करेगी। आइए अब बात करें मासिक राशिफल अगस्त 2022 के उपायों के बारे में। शनि की साढ़े साती का फर्स्ट फेज आपको चल रहा है और शनि की साढ़े साती आपको 23 फरवरी 2028 तक निरंतर चलती रहने वाली है। तो ऐसी स्थिति में आपको शनि के उपाय तो निरंतर करते रहने पड़ेंगे। नित्य शनि स्तोत्र का पाठ या शनि मंत्र ओम पराम प्रीम प्रोम सह शनि नमः इस मंत्र का जाप करें। अपने आसपास कहीं भी पीपल का या वटवृक्ष का पौधा लगाएं, अपने हाथों से लगाएं, सींचें, देखभाल करें। हर शनिवार को काले रंग की वस्तुओं का दान दें और हर शनिवार को यदि संभव हो तो पीपल के पेड़ के नीचे सूर्यास्त से पहले पहले आप तेल का दीपक जलाएं और थोड़ी देर वहां खड़े रह करके या बैठ करके शनि मंत्र, शनि स्तोत्र का पाठ करें। इसके अलावा आपको 6 अगस्त 2022 से लगा करके 24 सितंबर 2022 तक शुक्र के उपाय करते रहने की आवश्यकता पड़ेगी, क्योंकि शुक्र राशि से सिक्स्थ हाउस और सेवन्थ हाउस में शुभ नहीं माने जाते हैं और शुक्र आपकी राशि के की प्लेनेट है। आपको चाहे पारिवारिक सुख में कोई न कोई बाधा, भाग्य के सुख में कोई न कोई बाधा या भाग्यवशात आपके कामकाज में रुकावट की स्थिति आ सकती है। आपको परिवार के एक पर गुस्से का आपको सामना करना पड़ सकता है। इन सभी से बचने के लिए, राहत के लिए शुक्र के उपाय कर सकते हैं। तो शुक्र के उपाय में आप क्या करेंगे, नित्य दुर्गा सप्तशती में वर्णित देवी कवच का पाठ करेंगे। हर शुक्रवार की शाम को सफ़ेद मीठी वस्तुओं का दान करना चाहिए, चाहे वो आइसक्रीम हो सकता है, मिश्री हो सकती है, बतासे हो सकते हैं, मखाने हो सकते हैं, शक्कर हो सकती है, खीर हो सकती है। अब जो भी अपनी सामर्थ्य के अनुसार जो अवेलेबल हो जाए वो आपको दान करना है। बहुत से लोग वास्तु के इन्फ्लुएंस में आकर के वास्तु को सोच सोच करके बहुत ज़्यादा तोड़फोड़ करते रहते हैं, दुख उठाते रहते हैं या अनकंफर्टेबल सिचुएशन में रहते हैं। हमारे घर में तो वास्तु दोष है, तो बहुत ज़्यादा उपाय नहीं करके सिर्फ वास्तु शांति कलश का उपयोग करके एक बार देख लीजिए कि उससे कितनी ज़्यादा राहत मिलती है। क्योंकि वास्तु के लिए हमेशा बहुत ज़्यादा उपाय करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है, सिर्फ जो एनवायरनमेंट है उस एनवायरनमेंट को, उस नेगेटिविटी को ही कंट्रोल करने की आवश्यकता पड़ती है। तो ऐसी स्थिति में छोटा सा उपाय है वास्तु शांति कलश, उसमें जो भी सामग्री वो स्थापित करनी है, आपको जो जाप करना है, मंत्र जाप करना है, और कौन सी स्थिति में कौन सी दिशा में क्या लगाना है वो सब कुछ इसी कलश में होगा। साथ में विधि विधान भी होगा। आपको सिर्फ इस विधि विधान का पालन करना है, इस कलश का उपयोग करना है, बहुत ही ज़्यादा राहत आपको मिलने वाली है। तो वास्तु दोष निवारण के लिए बहुत ज़्यादा तोड़फोड़ करके रुपए पैसे खर्च मत कीजिए और ना ही अपने आप को हमेशा एक प्रकार से दुखी मानिए कि वास्तु की वजह से ही सब कुछ आपके जीवन में तकलीफ है, समय से भी तकलीफ आती है। और यदि कोई वास्तु दोष है तो उसके लिए सिंपल सा निराकरण मैं आपको बतला रहा हूँ। आप में से बहुत से लोग पूछते हैं मैं अपनी राशि के अनुसार कौन सा कवच धारण करूं, तो आपकी राशि का की प्लेनेट शुक्र है, इसलिए अष्टलक्ष्मी कवच सबसे पहली जरूरत होती है। और सेकंड पर आपके कैरियर के लिए अगर आप धारण करना चाहें तो अष्टविनायक कवच, और यदि आप जीवन के सुख के लिए धारण करना चाहते हैं तो काल भैरव कवच धारण करना हमेशा शुभ माना जाएगा। रत्नों की मैं हमेशा बात करता हूँ, रत्न में स्ट्रेंथ होती है, पावर होती है, और इसीलिए सैकड़ों वर्षों से राजा महाराजा से लगा करके आज के धनवान व्यक्ति तक महंगे महंगे रत्न पहनते हैं, अंगूठियां पहनते हैं और साथ ही साथ वो पहन करके दिखावा भी करते हैं। लेकिन आम आदमी तो इतने ज़्यादा पैसे नहीं खर्च कर सकता, जो मूल्यवान रत्न है वो नहीं पहन सकता, तो आप उपरत्न पहन करके भी फायदा तो उठा ही सकते हैं। तो ऐसी स्थिति में अपनी राशि के जो त्रिकोण होते हैं, जीवन का सुख, आपके कार्य व्यवसाय का सुख या कैरियर का सुख और भाग्य का सुख, इसको पाने के लिए भाग्य वृद्धि रत्न लॉकेट जिसमें हीरा, पन्ना और नीलम रत्न या उसके उपरत्न हो वो धारण करें। हम जो भाग्य वृद्धि रत्न लॉकेट का निर्माण करते हैं उसमें बीसा यंत्र भी जोड़ देते हैं ताकि ये और ज़्यादा उपयोगी हो जाए। आप में से जो लोग अपनी राशि के लक्ष्मी योगों को बलवान बनाना चाहते हैं वो अपनी राशि का लक्ष्मी योग रत्न लॉकेट धारण करें। इस लॉकेट में चार रत्न आते हैं या चार उपरत्न होते हैं, उसको धारण करने से आपकी राशि के लक्ष्मी योगों का लाभ आपको मिल सकता है, वो बल आपको प्राप्त हो सकता है। तो ऐसी स्थिति में आपको जो भी जिज्ञासा हो, चाहे वो भाग्य वृद्धि रत्न लॉकेट की हो, लक्ष्मी योग रत्न लॉकेट की हो, या आपको कवच की हो और या फिर वास्तु शांति कलश की हो, स्क्रीन पर जो नंबर दिए हुए हैं उस पर संपर्क स्थापित करना है। इंडियन स्टैंडर्ड टाइम में सुबह दस बजे से शाम को छः बजे तक जो भी हमारे टीम मेंबर फ़ोन पर उपलब्ध होंगे वो आपकी जिज्ञासा की पूर्ति करेंगे, आपको रेस्पॉन्ड करेंगे। ये राशिफल आपकी जन्म कुंडली में से एक ग्रह चंद्रमा को आधार बना करके मैंने बतलाया है। आप चाहें तो अपनी जन्म कुंडली के माध्यम से उस संदर्भ में भी इस राशिफल को और सटीकता से जान सकते हैं, क्योंकि राशि का फल जो है या गोचर फल है वो तो एक स्थूल रूप है। एक ही राशि के जो करोड़ों लोग हैं उन पर राशिफल समान रूप से घटित हो जाए ये जरूरी नहीं है, लेकिन हर व्यक्ति की कुंडली तो अलग अलग है, उसके योग अलग अलग है, उसकी दशा अंतर्दशा प्रत्यंतर दशा अलग है। तो ऐसी स्थिति में जब आपकी जिज्ञासा हो राशिफल को जानने की, वार्षिक राशिफल को जानने की, और या फिर जो समस्या है उसका समाधान की, भविष्य में झांकने की, या कोई बहुत बड़ा जब डिसीजन लेने वाले हैं तो उस समय आपको कुंडली विश्लेषण की आवश्यकता होती ही है। ऐसी स्थिति में आपको कुंडली विश्लेषण चाहे फेस टू फेस मिल करके और या फिर घर बैठे टेलीफोन कंसल्टेंसी के माध्यम से संभव है। सिर्फ स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर संपर्क स्थापित करना है। मैं कामना करता हूं कि आप स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें और सुरक्षित रहें। अपना और अपने परिवार का बहुत बहुत ख्याल रखें। आप सभी को मेरा नमस्कार, बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे, भोलेनाथ आपकी रक्षा करे। बहुत बहुत धन्यवाद।